आपका सवाल है, वर्ष 2023 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिए गए हैं? आपका ऑप्शन है ए 109 लोगों को, बी 100 लोगों को, सी 106 लोगों को, डी 120 लोगों को। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी 106 लोगों को। आपका अगला सवाल है, पद्म पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? आपका ऑप्शन है ए प्रधानमंत्री, बी मुख्यमंत्री, सी रक्षा मंत्री, डी राष्ट्रपति। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी राष्ट्रपति। आपका अगला सवाल है, वर्ष 2023 में कुल कितने लोगों को Padma Vibhushan से सम्मानित किया गया है? आपका ऑप्शन है ए 12 लोगों को, बी 14 लोगों को, सी 6 लोगों को, डी 10 लोगों को। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी 6 लोगों को। आपका अगला सवाल है, वर्ष 2023 में कुल कितने लोगों को Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है? आपका ऑप्शन है ए 9 लोगों को, बी 12 लोगों को, सी 20 लोगों को, डी 15 लोगों को। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए 9 लोगों को। आपका अगला सवाल है, वर्ष 2023 में कुल कितने लोगों को Padma Shri से सम्मानित किया गया है? आपका ऑप्शन है 105 लोगों को, बी 20 लोगों को, सी 26 लोगों को, डी 91 लोगों को। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी 91 लोगों को। ऐसे ही लेटेस्ट करंट अफेयर्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।